Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate. नमस्कार, रात के नौ बज चुके हैं। मैं हूं श्रेय शुक्ला, Satyamev Jayate में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और यकीन किया तो जाना कि यकीन में क्या क्या है, आसमां से पूछो जमीन में क्या क्या है। ये शब्द बहुत छोटा है यकीन, लेकिन यकीन करना बहुत मुश्किल होता है कि हमें खुद पर कितना यकीन है। और जब खुद पर यकीन हो जाता है तो फिर सारी दुनिया पर यकीन हो जाता है। लेकिन ये यकीन मिलता बहुत मुश्किल से है, क्योंकि हम अपने आप पर भरोसा नहीं कर पाते हैं, यकीन नहीं कर पाते हैं कि हम ये काम कर सकते हैं। उसकी वजह साफ है, क्योंकि हमको अपने सामने वाले रिश्तों पर यकीन नहीं है, हमको अपने दोस्तों पर यकीन नहीं है, हमको अपने माँ-बाप पर यकीन नहीं होता है कि ये हमारे लिए जो कुछ भी कर रहे हैं सब अच्छा कर रहे हैं। और तो और अगर हम ईश्वर को मानते हैं तो उस पर भी हम लोग यकीन नहीं करते हैं। और यकीन भी तब करते हैं जब वहां पर लेन देन का कुछ प्रक्रिया सामने आती है, यानी कि मैं प्रसाद चढ़ाऊंगा, ऐसा हो जाए वैसा हो जाए तो मैं ये करूंगा। और अगर थोड़ा सा उन्नीस बीस ईश्वर ने कर दिया तो फिर यकीन नहीं उठता, फिर आप सवाल उठाने लगते हैं। यानी यकीन आपको उस पर भी नहीं है, यकीन आपको अपने ऊपर भी नहीं है, यकीन आपको अपने रिश्तों पर भी नहीं है। इसकी वजह साफ है, क्योंकि हमें सच पर यकीन नहीं रहा है। और जब सच पर यकीन नहीं रहता तो खुद पर भी यकीन नहीं रहता है। छोटी सी बात, सच पर यकीन करिए, अपने आप खुद पर यकीन होने लगेगा, अपने आप सारे रिश्तों पर यकीन होने लगेगा, अपने आप इस कायनात, इस दुनिया को बनाने वाले पर सौ प्रतिशत यकीन होने लगेगा। और जब सब पर यकीन होने लगेगा तो एक ही शब्द आपके अंतर्मन से निकलेगा, Satyamev Jayate.
Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate.
आज से पहले इतना महंगा नहीं था पेट्रोल और डीजल। आखिर क्या है तेल का गणित और कैसे तय होती हैं कीमतें? क्या सरकार है जिम्मेदार या पेट्रोलियम कंपनियां हैं इसकी गुनहगार?
बुंदेलखंड में पीने के पानी की भारी किल्लत, चार सालों से लगातार सूखे से जूझ रहा है बुंदेलखंड, लोग पलायन करने को मजबूर, सरकारी योजनाएं धाराशाही।
Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate.
रोजाना बढ़ती महंगाई आपकी और हमारी जेब पर असर तो डालती ही है। पेट्रोल और डीजल को जब हम बढ़ता हुआ देखते हैं, उसकी बढ़ती हुई कीमतें देखते हैं, इस महंगाई को सातवें आसमान पर पहुंचाने पर उतारू दिखती है। हाल ही में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी का सबसे ज़्यादा खामियाजा उस तबके को भुगतना पड़ रहा है जिसके पास संसाधन सीमित है, यानी आय के सीमित संसाधनों में उसे महंगाई झेलनी पड़ती है। लखनऊ में पेट्रोल की कीमत सतहत्तर रुपये छत्तीस पैसे प्रति लीटर पहुंच गई है, जबकि डीजल की कीमत सड़सठ रुपये सत्तानवे पैसे प्रति लीटर है। ये अब तक की सबसे महंगी कीमत है। भले ही आप टू व्हीलर या फोर व्हीलर ना चलाते हों, भले ही आप पेट्रोल डीजल सीधे तौर पर ना खरीदते हों, लेकिन पेट्रोल प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ने से दूध, दही, घी, तेल, चावल, माचिस और सब्जियां, यानी हर वो चीज़ महंगी हो जाएगी जो आपकी जेब हल्की कर सकती है, जो आपकी रोज़मर्रा की ज़रूरत है, उसकी कीमतों में इजाफा होता है। यही वजह है कि गर्मी के 45 डिग्री टॉर्चर में तेल की कीमतों में उबाल लोगों को जीने नहीं दे रहा है, लोगों को परेशान कर रहा है, लोगों को परेशान कर रहा है और ये बता रहा है कि ये जो आसमान छूती तेल की कीमतें हैं, ये उनकी जेब में आग लगा रही है, उनके दिलों में आग लगा रही है और उनके बजट में आग लगा रही है। धीरे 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 हम देख रहे हैं कि बजट बिगड़ता जा रहा है। पहले तेल की कीमतें हुआ करती थी, फिर तेल की कीमतों में जब इजाफा होता था तो पॉलिटिकल मुद्दे बनते थे। आजकल पॉलिटिकल मुद्दे भी नहीं बन रहे हैं। अब जब पॉलिटिकल मुद्दे नहीं बन रहे हैं तो लगने लगा कि ये तो रोज़मर्रा की बात है, ये तो रोज़मर्रा की ज़रूरत है, ये तो रोज़मर्रा कीमतें बढ़ती ही घटती रहती हैं। लेकिन सोचने वाली बात है कि आखिरकार क्यों कीमतें बढ़ रही हैं।
अब अगर कीमतें बढ़ रही हैं तो उसके पीछे के रीज़न क्या है? हमारे पड़ोसी मुल्कों की बात करें तो वहाँ स्थिति ऐसी नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें और एनालिसिस करें कि तेल में आग क्यों लगी है, पेट्रोल डीजल अब तक के सबसे ऊंची कीमत पर। सोमवार को पेट्रोल की कीमत 33 पैसा लीटर बढ़ गई है। रोजाना पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी हो रही है। कर्नाटक चुनाव से पहले ये दाम स्थिर थे। 19 दिन के ब्रेक के बाद पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े। चुनाव बीतने के साथ ही कीमतें तेजी से बढ़ने लगी। पेट्रोलियम कंपनियों ने तेजी से दाम बढ़ना शुरू कर दिया और कीमतों में लगातार हो रही बढ़ोतरी का ये सातवां दिन है। नतीजा, पेट्रोल डीजल सबसे ज्यादा दाम पर बिक रहे हैं। रिकॉर्ड स्तर पर कीमतें। पेट्रोल की रिकॉर्ड कीमत 14 सितंबर 2013 को दर्ज की गई थी। एक हफ्ते में पेट्रोल की कीमत एक रुपये इकसठ पैसे प्रति लीटर बढ़ी। वहीं डीजल की कीमत एक रुपये चौंसठ पैसे प्रति लीटर बढ़ी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत 80 डॉलर प्रति बैरल पहुंच गई। नवंबर 2014 अंतर्राष्ट्रीय बाजार में यह सबसे महंगी कीमत है। सरकार का दावा है कि इसका समाधान निकालने की कोशिश की जा रही है। इन्वेस्टिगेशन, पेट्रोलियम क्यों हुआ महंगा? जून 2017 में रोजाना कीमतों में बदलाव को लागू किया गया। उसके बाद से ही पेट्रोल डीजल की कीमतों में उछाल आता है। ये कीमतें राज्य सरकार के टैक्स और वैट से तय होती हैं। इसमें केंद्र सरकार के एक्साइज टैक्स का भी हिस्सा होता है। केंद्र सरकार ने नवंबर 2014 से जनवरी 2016 के बीच टैक्स बढ़ाया। 9 बार एक्साइज ड्यूटी बढ़ने से पेट्रोल ग्यारह रुपये सतहत्तर पैसे महंगा हुआ। केंद्र सरकार के टैक्स की डी वजह से डीजल तेरह रुपये सैंतालीस पैसे महंगा हो गया। पिछले साल अक्टूबर में इन कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर की कटौती हुई थी। इसी दौरान डॉलर के मुकाबले रुपया भी पैंसठ पैसे कमजोर हुआ। क्या है तेल का गणित? देश के अट्ठावन हजार से ज्यादा पेट्रोल पंप हैं। इसमें लाखों लोग इन पेट्रोल पंपों से तेल भरवाते हैं। कम लोगों को पता है कि तेल इतनी कीमत क्यों अचानक बढ़ जाती है। ये कीमतें इसलिए बढ़ जाती हैं क्योंकि टैक्स बहुत ज़्यादा है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों टैक्स लेती हैं। पेट्रोल पर पचपन दशमलव पाँच फीसदी टैक्स वसूला जाता है, वहीं डीजल पर करीब सैंतालीस दशमलव तीन फीसदी टैक्स लगता है। डीलर की जो कमीशन है वो तीन रुपये साठ पैसे है। मार्केटिंग कॉस्ट मार्जिन फ्रंट मिलाकर तय होती है कीमतें। अगर टैक्स हटा दिया जाए तो पेट्रोल तैंतीस से अड़तीस रुपये प्रति लीटर होगा। लगातार बढ़ रहा है टैक्स। भारत में पचहत्तर फीसदी कच्चा तेल आयात से आता है। इसमें सबसे मुख्य उत्पाद शुल्क होता है। अप्रैल 2014 में पेट्रोल पर उत्पाद शुल्क नौ रुपये आठ पैसे प्रति लीटर था। 2015-16 में इक्कीस रुपये अड़तालीस पैसे हो गया। वहीं 2014 में डीजल पर एक्साइज ड्यूटी तीन रुपये पैंसठ पैसे प्रति लीटर बढ़ी, जो 2015 और 2016 में बढ़कर सत्रह दशमलव तीन तीन प्रति लीटर पहुंच गई। डिफरेंस जो पड़ोसी देश हैं उसकी क्या स्थिति है? मुंबई में पेट्रोल की कीमत चौरासी रुपये चालीस पैसे प्रति लीटर है। पाकिस्तान में पेट्रोल के दाम तिहत्तर रुपये पैंतीस पैसे है, यानी भारतीय रुपए में पेट्रोल तकरीबन तैंतालीस दशमलव दस रुपये प्रति लीटर है। नेपाल में पेट्रोल की कीमत तिरासी से पचासी नेपाली रुपए बनी, जो कि भारत के हिसाब से तिरपन रुपए प्रति लीटर है। और वहीं श्रीलंका में पचानवे दशमलव तीन नौ तीन श्रीलंकाई रुपए हैं, इसके हिसाब से इकतालीस दशमलव एक पाँच रुपये प्रति लीटर है। बांग्लादेश में पचासी टका यानी अड़सठ दशमलव तीन जीरो पैसे प्रति लीटर है। मुंबई में पेट्रोल सबसे महंगा है। मुंबई में पेट्रोल की कीमत सबसे ज़्यादा चौरासी रुपये चालीस पैसे है। भोपाल में बयासी रुपये है। पेट्रोल पटना में बयासी रुपये छः पैसे, हैदराबाद में इक्यासी रुपये नौ पैसे, श्रीलंका श्रीनगर में अस्सी रुपये अड़सठ पैसे और कोलकाता में उन्यासी रुपये चौबीस पैसे है। चेन्नई में उन्यासी रुपये, लखनऊ में सतहत्तर रुपये पैंतीस पैसे। सबसे सस्ता पेट्रोल पोर्ट ब्लेयर में छाछठ रुपये एक पैसे प्रति लीटर है। हैदराबाद में सबसे महंगा है तिहत्तर रुपये डीजल है, तिहत्तर रुपये बहत्तर पैसे प्रति लीटर। त्रिवेंद्रम में डीजल तिहत्तर रुपये उनसठ रुपये प्रति लीटर में बिक रहा है, तिहत्तर रुपये उनसठ पैसे प्रति लीटर में बिक रहा है। पोर्ट ब्लेयर में सबसे सस्ता अड़तीस तिरसठ रुपये अट्ठावन पैसे प्रति लीटर डीजल है। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो पेट्रोल है ये किस तरह से बढ़ता है और पेट्रोल की कीमतें कैसे बढ़ती हैं, ये मैंने आपको बताया। और अभी वक्त तो चला है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फौरन हाजिर होते हैं।
Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate.
Break के बाद आपका स्वागत है। सियासी उठापटक, कौन सीएम बनेगा, कौन किससे गठबंधन करेगा, किसकी कुर्सी रहेगी, किसकी कुर्सी जाएगी, इन सवालों से जब टीवी और अखबार अटे पड़े थे उस वक्त किसी को फुर्सत नहीं थी कि वो एक बार देख ले कि कहीं कोने में एक खबर है और वो खबर दुबकी हुई है, एक गहरी प्यास लिए। वो खबर जो व्यवस्था पर चोट करती है, जो सरकारों पर सवाल उठाती है, इसके साए में लाखों जिंदगियां सिसकियां ले रही हैं। बात हम बुंदेलखंड की कर रहे हैं, जो सालों से प्यासा है और आज भी अपनी प्यास से मरता भी नजर आ रहा है। चार सालों से ना कुदरत ने ना ही सरकारों ने बुलंदियों पर वो रहम किया और बारिश जिससे उनकी जिंदगी जिंदगी बन जाती है। सात जिलों वाला यूपी का बुंदेलखंड विकास की रफ्तार में लगातार पिछड़ता जा रहा है। इलाके की कोख में खनिज के तौर पर बेशकीमती खजाने हैं, फिर भी ना पीने का पानी है, ना खाने को रोटी है और ना ही पैसे कमा लेने का कोई एक जरिया। इसी बुंदेलखंड से जाने कितने लोग करोड़ों कमा ले गए, लेकिन चित्रकूट में बॉक्साइट, झांसी, महोबा, ललितपुर में डायस्पर, झांसी में सिलिका, सैंड ग्रेनाइट, बांदा में स्लैब और टाइल्स की भरमार होने के बावजूद यहाँ के लोग कर्जे में डूबे हैं और कुछ कमा लेने के लिए, अपने घर वालों को सूखे की मार से बचा लेने के लिए यहाँ से रुखसत हो रहे हैं, पलायन कर रहे हैं। शायद बुंदेलखंड की दिल्ली से दूरी ज़्यादा है। सियासतदानों को इतनी ज़्यादा दूरी समझ में नहीं आती और ना वहाँ पर आवाज़ें जाती हैं। वहाँ की मौतें भी शायद दिखती नहीं। दम तोड़ते मासूमों की चीखें नीति नियंताओं के कानों तक पहुँचने से पहले ही दम तोड़ देती हैं। सवाल उठ खड़ा हुआ कि आखिर बुंदेलखंड की जनता किसके पास जाए, किसकी फरियाद सुने, किससे अपने दुख दर्द का इजहार करे। और रेत बन जाता है, उड़ जाता है मीठा पानी, आओ तुमको जून में गांव दिखा के लाते हैं। जी हां, जब पानी रेत बन के उड़ जाता है और गांव के तालाब सूख जाते हैं तो उस सूखे हुए तालाब में सिर्फ आपको अगर कुछ नज़र आता है तो वो प्यास नज़र आती है। उस सूखी हुई धरती में अगर कुछ उगता है तो वो सिर्फ पतझड़ उगता है। अगर कुछ मुरझाते हैं तो वो सपने मुरझाते हैं। अगर कुछ प्यासा रह जाता है तो वो उम्मीदें प्यासी रह जाती हैं। अगर कुछ पत्थर बनता है तो वो आंसू पत्थर बनते हैं। अदर कुछ बचता है तो बस सूखी और कटी फटी धरती बचती है। वो धरती जिसकी तरफ देखकर शायद ऊपर वाले को भी तरस नहीं आता। वो लोग जिनके पाँव में बिवाइयां पड़ जाती हैं दो लोटा पानी लाने के लिए, वो लोग जिनके पास सिर्फ और सिर्फ मुफलिसी का एहसास है, वो लोग जिनके पास सरकारों को देने के लिए वोट बचता है, वो लोग जिनको वायदों पर भरोसा करने के लिए एक मजबूरी का दामन ओढ़ना पड़ता है। लगता है कि शायद कल अच्छा होगा, लेकिन कल अच्छा नहीं होता। कल भी वैसा ही होता है, सूखा, प्यासा, भूखा, बदनसीब। बदनसीब है क्योंकि बूंद बूंद को तरस रहा है बुंदेलखंड। पिछले पांच सालों में लगातार चौथी बार सूखे से ग्रस्त बुंदेलखंड। पारा पहले ही छियालीस डिग्री सेल्सियस को छू रहा है। इलाके के तालाबों और नदियों का पानी सूख चुका है। ट्यूबवेल, पोखरों और अधिकतर हैंडपंप सूखे पड़े हैं। जान की बाजी लगाकर बेहद पुराने कुओं से पानी निकाला जा रहा है और कुएं में मानव श्रृंखला बनाकर किसी तरह से पानी निकालते हैं। ये तस्वीरें हैं जो हम बुंदेलखंड की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। बुंदेलखंड के सत्तर से नब्बे फीसदी हैंडपंप सूख चुके हैं। चंदेलों के दौर में बनवाए गए तालाब भी पचास से नब्बे फीसद सूख गए हैं। यहां पर खरीफ सीजन में सत्तर फीसदी किसानों को नुकसान हुआ है। आज करीब चालीस फीसदी लोगों के पास खाने के अनाज की कमी है। बुंदेलखंड के अस्सी फीसदी किसानों के पास खाने का ठिकाना नहीं है। पैंसठ फीसदी किसान तो रोजगार की तलाश में पलायन कर गए हैं। और केन, धसान, सुनार, व्यारमा, बेतवा, चंदेला, बुंदेला नदियां सूख चुकी हैं। करोड़ों की योजनाएं आखिर कहां हैं? राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम में पंद्रह सौ करोड़ रुपए खर्च, राज्य ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम में एक सौ बीस करोड़ रुपए आवंटित धन भी पानी की समस्या को दूर नहीं कर सका। महोबा जिले के पाठा गांव में एक हैंडपंप का काम नहीं बचा। बांदा के बल्लान गांव के लोग हैंडपंप से दूषित पानी पी रहे हैं। चित्रकूट के सरैया गांव में दो किलोमीटर जाकर पानी मिलता है, वो भी खराब यानी दूषित। किसान खुदकुशी को मजबूर हैं। हमीरपुर में कर्ज में दबे किसान आत्महत्या कर रहे हैं। पिछले दिनों उन्होंने आत्महत्या कर ली जब बेटी की शादी का इंतजाम नहीं हो पाया और उसके बाद चौवन साल के किसान चंद्रभान ने आत्महत्या कर ली। बैंक का एक लाख का कर्ज और साहूकारों का सत्तर हजार रुपए का कर्ज था। मौसम और सूखे की मार से फसल अच्छी नहीं हुई। घर में खाने को लेकर संघर्ष था। अगर बुंदेलखंड की बायोग्राफी की बात करें तो यूपी के हिस्से में सात जिले बुंदेलखंड के हैं। बांदा, चित्रकूट, महोबा, हमीरपुर, जालौन, झांसी और ललितपुर के बुंदेलखंड के जिले हैं। छियानवे लाख उनसठ हजार कुल जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह की है। बुंदेलखंड में कोई स्थायी रोजगार नहीं है। अधिकतर आबादी कृषि पर आधारित है और बुंदेलखंड में सूखा और भूख। दो हज़ार पंद्रह में बुंदेलखंड में सूखे के बाद एक सर्वे किया गया। सर्वे में जो आंकड़े सामने आए वो हैरान करने वाले थे। हर पांचवा परिवार हफ्ते में कम से कम एक दिन भूखा सोता है। एक सौ आठ गांव में के जो तिरपन प्रतिशत परिवारों को आठ महीने तक दाल नहीं मिली। उनहत्तर फीसदी गरीब लोगों ने दूध नहीं पिया। साल दो हज़ार पंद्रह में बुंदेलखंड के अड़तीस फीसदी गांव में भूख से मौत हुई।
और जालौन के क्या हैं हालात? चार सालों में बारिश कम होने से भूजल स्तर तेजी से गिरा है। शहरी हो या ग्रामीण, सभी इलाकों में एक ही हाल है। यहाँ के अधिकांश हैंडपंप सूख चुके हैं, जो पानी दे रहे हैं वो लंबी कतारों की तरफ इशारा करते हैं। जालौन में नौ विकास खंड में अधीक्षक अधिकांश में जल संकट है। शहर के कई मोहल्लों में सरकारी हैंडपंप आबादी के अनुपात में नहीं है। पेयजल आपूर्ति के लिए लोग प्राइवेट टैंकर का इस्तेमाल कर रहे हैं। टैंकरों में तीन चार दिन में एक बार एक मोहल्ले पहुंचते हैं और उसके बाद डीएम ने हालांकि इसके लिए एक जो कंट्रोल रूम है वो बना रखा है। चित्रकूट में भी इस तरह के हालात हैं, जिनके पास खाने के लिए अनाज नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है और लोगों को कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, बैलगाड़ियों से पानी ढोना पड़ता है। ये तस्वीर है चित्रकूट की, जहाँ पे आप देख रहे हैं कि बैलों से पानी लाया जा रहा है। यानी कि अब पानी लाने के लिए हमें पाइपलाइन नहीं मिलेगी, हमें कुएं और तालाब नहीं मिलेंगे, खुद ही अपना सहारा बनना पड़ता है। हमीरपुर में भी इस तरह की हालात हैं। हमीरपुर में अचानक एक चमत्कारिक तस्वीर देखने को मिली। तीन साल से सूखे पड़े हैंडपाइप में अचानक पानी आ गया। बिना चलाई हैंडपंप से पानी की मोटी धार निकलने लगी, बल्कि इस हैंडपंप के चारों तरफ से पानी निकल रहा था। जिले के अधिकारी इसे चमत्कार के तौर पर देख रहे हैं। जलकल विभाग के अभियंता भी हैरान हैं कि कैसे यहाँ से ये हैंडपंप पानी दे रहा है, और जबकि बाकी की जगह के कुएं सूख गए हैं, तालाब सूख गए हैं, नदियां सिमट चुकी हैं। ऐसे ही ललितपुर के भी हालात हैं, जहां पर किसी ने किसानों के बारे में नहीं पूछा, और हालात झांसी के भी कुछ वैसे ही हैं। यहाँ पर कुआं नहीं है, हैंडपंप है लेकिन पानी नहीं है, लोगों की शादी नहीं हो रही है, ख़ासतौर पे युवाओं की, और गांव छोड़कर जाना पड़ता है महिलाओं को, और फिर उसके बाद उनको पानी का इंतज़ाम करना पड़ता है। ये बुंदेलखंड के हालात हैं, जिन हालात पे हम चर्चा करते हुए शायद थोड़ा सा सोचते हैं कि आखिरकार बुंदेलखंड कैसा इलाका होगा, आखिरकार बुंदेलखंड में ऐसा क्या है जो वहाँ पर सूखा पड़ता है, आखिरकार बुंदेलखंड इतना खंड खंड क्यों है, आखिरकार बुंदेलखंड ने ऐसी क्या खता की है। उसने खता शायद ये की है कि उसने यहाँ पर लोगों को सोना उगलवाया है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा अवैध खनन का काम होता है। यहाँ पर लोगों ने अरबों और करोड़ों रुपए कमाए हैं, और वो भी नदियां खोद खोद कर यहीं से वो पैसे लेकर गए हैं, जो आज बड़े बड़े अट्टालिकाओं और महलों में रह रहे हैं। आपको याद होगा, पहले खनन मंत्रालय लोगों को पता नहीं होता था, लेकिन उसके बाद नेताओं में उस मंत्रालय को लोने, लेने की होड़ मचने लगी और इन जिलों में डीएम बनने की भी होड़ लगी रहती है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऊपरी कमाई हो सके। लेकिन बुंदेलखंड वैसा ही है, फटाहाल, बेहाल, और इसकी कोई सुध लेने वाला नहीं है। इसलिए सरकार को चाहिए कि अब इस पर योजना बनाए नहीं, ये योजनाएं तो बहुत बन गई सत्तर सालों में, अब इसको क्रियान्वित करे, यानी हकीकत में दिखाए, ताकि लोग यहां से जाना रुक जाएं। अगर यहां से लोग चले गए तो फिर वो लौट के नहीं आएंगे, क्योंकि गरीबी से और भूख से, बेकारी से कोई मरना नहीं चाहता है, कोई किसान आत्महत्या नहीं करना चाहता है। हाँ, बस इन किसानों की आत्महत्या को देखकर ये ज़रूर लगता है कि यहाँ पर एक लाख का कर्ज ना चुकाने पर बैंक वाले उसके घर पर चढ़ जाते हैं, लेकिन नीरव मोदी जैसे नौ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार करोड़ लेकर आराम से चले जाते हैं। क्या ये लोकतंत्र की कहानी है? आज बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ, या कहें यूपी के रियल हीरोज की तरफ। मुजफ्फरनगर के मदर्स प्राइड नर्सरी स्कूल में शिक्षा विभाग के साथ साथ पढ़ाया जाता है इंसानियत का पाठ। स्कूल प्रिंसिपल के एक कदम के साथ आज सैकड़ों हजारों कदम मिलकर चल पड़े हैं। उम्मीद है कि एक वक्त बाद मुजफ्फरनगर में कोई भूखा नहीं सोएगा। कौन है आज की रियल हीरो और क्या है उनका कारनामा, देखते हैं मुजफ्फरनगर से संजीव कुमार की इस रिपोर्ट में।
स्कूलों में सिर्फ छात्रों का भविष्य बनाने का काम नहीं होता, उन्हें इंसान बनाने की भी तालीम दी जाती है। जी हां, अपने हाथों से घर से लाई रोटियां इकट्ठा करते ये बच्चे भी इसी तालीम की जीती जागती मिसाल हैं। मुजफ्फरनगर के मदर्स प्राइड नर्सरी स्कूल की प्रधानाध्यापिका रिंकू की पहल पर स्कूल में पढ़ने वाले करीब 200 बच्चे रोजाना अपने घरों से स्वेच्छा से दो-दो रोटियां स्कूल के रोटी बैंक में जमा करते हैं, ताकि किसी भूखे पेट का पेट भरा जा सके।
हमारे छोटे शहरों में कहीं नहीं था। जैसे मैंने स्टार्ट किया, मैंने एक दो लोग को मोटिवेट किया, but somehow it is very easy to say let's start roti bank, लेकिन उससे कंटिन्यू करना और मैनेज करना। मैं हर सैटरडे संडे कम से कम पचास से ज़्यादा रोटीज डिस्ट्रीब्यूट, मीन पैकेट्स ऑफ रोटीज, और वो कन्वीनियंटली दो रोटी ही एक फॉइल पेपर में रखने का स्लोगन दिया गया है ताकि डिस्ट्रीब्यूशन कन्वीनियंट हो जाए।
रिंकू की इस पहल के साथ कई सामाजिक संस्थाएं भी कदम से कदम मिलाकर चल पड़ी हैं। अब ये प्रयास एक कारवां बन चुका है। स्कूल खत्म होने के बाद स्कूल की टीचर्स और बच्चे जरूरतमंदों को ये रोटियां खाने को देते हैं। Bharat Samachar सलाम करता है रिंकू गोयल को, इनके साथ जुड़े बच्चों को, टीचर्स और पेरेंट्स को भी, जिनके प्रयास से ये शानदार मुहिम कामयाब हो सकी है। उम्मीद है कि एक दिन ये रोटी बैंक इतना बड़ा होगा कि मुजफ्फरनगर में कोई भी भूखा नहीं रहेगा। Satyamev Jayate के लिए मुजफ्फरनगर से संजीव कुमार की रिपोर्ट।
तो आपने देखा रोटी बैंक के ज़रिए किस तरह से ये लोगों की सेवा में जुटी हुई हैं। लेकिन रोटी से मुझे याद आया कि शायद जिनको दो जून की रोटी नहीं मिलती होगी वो चांद को देखते होंगे और उनको लगता होगा कि रोटी इसी तरह की होती है, और वो सिर्फ आसमां को तकते होंगे। आसमां की थाली में चांद एक रोटी है, और जब आसमां की थाली में चांद एक रोटी लगने लगता है तो आप सोचिए उस कष्ट और दुख के एहसास को। और ये बुंदेलखंड लोगों के साथ होता भी है। हमें सुनने में बहुत अजीब लगता है, लेकिन सच्चाई यही है। हम सोचते हैं कि क्या पानी के लिए भी कोई इतनी शिद्दत से लगा रहता होगा? क्या पानी भी इतनी बड़ी चुनौती है? क्या दो जून की रोटी नहीं ये लोग कमा पाते? लगता होगा कि कहीं इन्हीं की कमी है, लेकिन इनकी कमी नहीं है। कमी है नीयत की, कमी है उन अफसरों की जिनको वहां भेजा जाता है, क्योंकि ये लोग पांव नहीं जहन से अपाहिज हैं। ये उधर चलेंगे जिधर रहनुमा चलाता है, यानी कि जिस तरह के रहनुमा हैं उसी तरह का काम करते हुए आपको नीचे अधिकारी दिखेंगे। लेकिन उन्हें काम जनता के लिए करना है, उन्हें काम लोगों के लिए करना है। और जब वो ये सीख जाएंगे तो रहनुमा अगर गलत रास्ते पे उनको ले जाने की भी कोशिश करेगा तो वो पहले उन गरीबों की रोटी और रोज़ी का जुगाड़ करेंगे, उसके बाद वो उनकी सुनेंगे। तो बदलना बहुत कुछ है, हम लोग चाहते भी हैं कि बहुत कुछ बदले, लेकिन इस बदलने में कितना वक्त लगेगा ये बहुत बड़ा सवाल है। उम्मीद करते हैं कि हम सब कुछ बदल पाएं। इस शो के ज़रिए हम अपनी आवाज़, यानी बुंदेलखंड के लोगों की आवाज़, आवाम जो बाकी Uttar Pradesh की आवाम है उस तक पहुंचा पाएँ और सरकारों तक पहुंचा पाएँ। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और बने रहिए आप Bharat Samachar के साथ। अगर आपको अपना फीडबैक भेजना है तो फेसबुक, ट्विटर और जीमेल जो कि नीचे एड्रेसेस लिखे हैं उस पर आप अपना फीडबैक भेज सकते हैं। नमस्कार।
Satyamev Jayate। Satyamev Jayate। Satyamev Jayate। Satyamev Jayate।